नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं SUN TV NETWORKS LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। यहाँ पर रिजल्ट दिए गए हैं कंसोलिडेटेड और आंकड़े हैं करोड़ में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की, तो सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो जून 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो मार्च 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो देखेंगे third number point total income को। जून 21 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी 877.75 करोड़ की। मार्च 22 क्वार्टर में ये हुई 912.80 करोड़ की और जून 22 क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम हुई 1323.02 करोड़ की। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में इनकम में 51% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इनकम 45% बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब हम देखते हैं एक्सपेंसेस को। सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंसेस। जून 21 क्वार्टर में 371.80 करोड़ के एक्सपेंसेस थे। मार्च 22 क्वार्टर में 367.09 करोड़ के टोटल एक्सपेंसेस हुए और जून 22 क्वार्टर में 660.80 करोड़ के एक्सपेंसेस हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंसेस की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस में 78% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात कर लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस 80% बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब हम बात करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की, तो देखते हैं seventh number point profit before tax को। जून 21 क्वार्टर में 692.27 करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये 550.35 करोड़ के हुए और जून 22 क्वार्टर में 658.48 करोड़ के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में 34% की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में 20% की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए नजर आ रही है। अब हम देखते हैं ninth number point profit after tax, मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट। जून 21 क्वार्टर में 365.03 करोड़ के नेट प्रॉफिट थे। मार्च 22 क्वार्टर में ये 410.17 करोड़ के नेट प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए और जून 22 क्वार्टर में 493.99 करोड़ के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट की बात करें ईयर ऑन ईयर में जून 21 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर में 35% की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में मार्च 22 क्वार्टर से जून 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में नेट प्रॉफिट 20% बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स को देखें तो चाहे वो कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो या ईयर ऑन ईयर हो, दोनों में ही हमें कंपनी के प्रॉफिट में काफी वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। कंपनी की परफॉर्मेंस चाहे वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो, ईयर ऑन ईयर हो, दोनों में ही हमें बेहतर होती हुई दिखाई दे रही है। ईयर ऑन ईयर में 35% की वृद्धि प्रॉफिट में हुई है। रिजल्ट्स काफी अच्छे आए हैं, शानदार हैं। धन्यवाद।